नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 24 जून 2022 के बारे में। 24 जून 2022 का दिन कैसा रहेगा आप सभी के लिए, कहां पर आपको सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, Angel Number के बारे में, Today Affirmation के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। 24 जून 2022 शुक्रवार का दिन रहेगा। आज का दिन तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट भी है। प्लैनेट परेड का वीडियो मैंने बनाया था जिसमें 18 साल के बाद पांच ग्रह एक ही लाइन में आपको देखने को मिलेंगे और उसमें चंद्रमा ब्रेड एंड बटर वाला काम यहाँ पर करने वाला है और ये एक बहुत बड़ी घटना यहाँ पर देखने को मिलने वाली है जो कि सीधी 2040 में देखने को मिलेगी। तो इसीलिए ये एक बहुत ही ज़्यादा विशेष दिन यहाँ पर बन जाता है। साथ ही साथ आप देखिए 24 जून 2 4 4 प्लस 2 नंबर 6 और शुक्रवार का दिन अगेन एक बहुत अच्छा कैलकुलेशन यहाँ पर देता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और जिस तरह से ट्रांजिट चल रहे हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल दिखाते हैं। एक लंबे समय के बाद इस तरह का दिन यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो आपके चेहरे पर स्माइल लाने का काम करेगा, आपको थोड़ा सा मुस्कुराने के लिए मदद करेगा। इसीलिए आज का जो दिन रहेगा ये आपके लिए कहीं ना कहीं राहत वाला दिन है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा सुकून वाला दिन है और कहीं ना कहीं आपके लिए थोड़ा सा बैलेंसिंग दिन यहाँ पर दिखाई देता है। ये जो दिन रहेगा इस दिन में आप किसी चीज़ को लेकर के अगर काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं काफ़ी समय से तो आप काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे। ऐसा लगेगा कि जैसे फाइनली परेशानी थोड़ी सी दूर हो गई। आप सभी को काफ़ी अच्छा लगेगा कि यहाँ पर आपने वो काम कर दिया जो काम आप नहीं कर पा रहे थे। तो ये एक प्लस पॉइंट रहेगा आप सभी के लिए और ये दिन कहीं ना कहीं आप सभी को एक अच्छे लेवल पे आगे ले जाता हुआ भी यहाँ पर नजर आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो ये जो समय चलेगा फाइनेंशियली आप सभी के लिए प्रॉफिट का समय रहेगा। आज पैसा बनाने का दिन है, आज पैसे को लेकर के आप सभी खुश रहेंगे, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ आज जॉब में भी तरक्की का दिन है। जॉब में अगर आप संघर्ष कर रहे हैं तो सॉल्यूशंस निकालने का दिन है। अगर आप सभी इंटरव्यूज दे रहे हैं तो जॉब लगने का दिन है। आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा फाइनेंशियल करियर के लिए, फाइनेंशियल फाइनेंस के लिए, करियर के लिए और बिजनेस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा।
आज के दिन डिजाइनिंग के बिजनेस, क्रिएटिविटी के बिजनेस, कॉस्मेटिक स्पेशली यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा मार्जिन लेता हुआ नजर आएगा, तो इसीलिए आप सभी इसमें डील कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो देश और दुनिया में भी आज का दिन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जिस तरह से एनवायरनमेंट आज अच्छा होता हुआ नजर आएगा, चीज़ें थोड़ी सी बैलेंस करती हुई नजर आएंगी और आप सभी को थोड़ा सा एक, एक बैलेंसिंग लेवल कहीं ना कहीं देश और दुनिया में देखने को मिलता हुआ नजर आएगा। आज के दिन आप सभी की सेहत भी देखी जाए तो सेहत भी यहाँ पर आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हुई नज़र आएगी, सेहत में सुधार होता हुआ नज़र आएगा और कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं रहेगी। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो रिलेशनशिप के लिए भी एक अच्छी, अ, शुरुआत आपकी यहाँ पर हो सकती है। अगर आप कोई रिश्ते देखने जा रहे हैं तो आज एक अच्छी बात यहाँ पर बन सकती है और साथ ही साथ आप सभी को कहीं ना कहीं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग का भी मौका आज के दिन मिल सकता है उन सभी के लिए जिनके लिए रिश्तों में कड़वाहट चल रही है, जिन्हें रिश्तों में कहीं ना कहीं परेशानी देखने को मिल रही है, उनके लिए आज का ये जो दिन है ये काफ़ी ज़्यादा सुकून भरा दिन जा सकता है। आज के दिन आप किसी से अच्छे से बात कर सकते हैं, अपने दिल की बात किसी को कह सकते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पर आज आप कर पाएंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बैलेंसिंग दिन यहाँ पर दिखाई देता है। आज का जो दिन रहेगा राशि के लिहाज से भी देख लिया जाए, वृषभ राशि के लिए, कर्क राशि के लिए, तुला राशि के लिए, वृश्चिक राशि के लिए और कुंभ राशि के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में यहाँ पर बात कर लें तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पाँच, नंबर छः और नंबर आठ के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, B, D, E, G, H, K, M, R और वी आप सभी के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देता है। अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है, अगर आज आपके लिए कोई विशेष दिन है, आप सभी को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको यहाँ पर नहीं होगी। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये जो आने वाला साल रहेगा ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साल रहेगा। ये साल आपको नई अपॉर्चुनिटी देने वाला है, ये साल आपके लिए नए रास्ते खोलने वाला है और आपको नई दिशा देने वाला साल रहेगा। यहाँ से जो आपका बर्थ ईयर चेंज हो रहा है ये आपके लिए कहीं ना कहीं तरक्की लेकर के आ रहा है और आपको आने वाले समय में काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ देता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको यहाँ पर नहीं रहेगी। ये जो साल रहेगा ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साल यहाँ पर रहता हुआ नजर आएगा, तो इसका पूरा पूरा फायदा आपको उठाना चाहिए और एक लक्ष्य निर्धारित करके उस लक्ष्य को आपको पूरा करना चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा।
चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर अचूक उपाय के बारे में, Angel Number के बारे में, क्या क्या आपको करना है जिससे कि ये दिन आपका और भी ज़्यादा अच्छा चला जाए। आज का जो दिन रहेगा इसमें आपको सबसे पहले एक चीज़ करनी है, वो है अपने चेहरे पे एक स्माइल रखनी है और अपने आप को खुश रखना है। आज का दिन जितना आप अपने आप को खुश महसूस कराएंगे उतना ही आपका दिन और अच्छा होता जाएगा। तो इसीलिए आप किसी से बात भी करें तो ऐसी बात करें कि वो भी खुश हो और आप भी खुश हो, इस तरह की बात आपको करनी चाहिए, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का दिन जो रहेगा उसमें सुकून कहीं ना कहीं मिलने के चांसेस हैं और उसी सुकून के लिए आपका खुश रहना और परिवार को खुश रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर देखा जाए तो आपको क्या करना है, आज के दिन में पानी में, जिस पानी से आप स्नान करते हैं उसमें रॉ मिल्क, कच्चा दूध मिला के आप स्नान करिए। अगर दूध अवेलेबल ना हो तो दही मिला के स्नान कर लीजिएगा, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथ ही साथ अगर आप पॉसिबल हो पाए कहीं विशेष कार्य से बाहर जाते हैं तो दही चीनी खा करके जाइएगा आज, उससे काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा आपको और आपका काम भी अच्छे से बन जाएगा। आज के दिन विशेष कार्य से बाहर जाते हैं तो आप मैरून कलर, आप ब्राउन कलर, वाइट कलर और येलो कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारे ही कलर आपको आज बेनिफिट्स देने वाले रहेंगे। इसके अलावा एक विशेष उपाय जो आज आपको करना है वो है, आज के दिन में अगर किसी से कोई पैसा रुका हुआ है और पैसा आपको लेना है तो ये उपाय आपको काफ़ी ज़्यादा कारगर रहेगा। आपको क्या करना है, आपको अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया लगाना है, उसमें लाल कलर की बात आपको लगानी है। लाल कलर की बात बना के घी के दिए में आपको लगानी है और प्रार्थना करनी है कि जिस व्यक्ति से पैसा रुका हुआ है उस व्यक्ति का नाम लेकर के आपको ये प्रार्थना करनी है कि वो पैसा आप तक लौटा दे और फिर देखिएगा जल्द ही ऐसा होगा कि वो पैसा आप तक पहुंचेगा। वैदिक उपाय के बाद यहाँ पर Angel Number में आपको आज कौन सा नंबर इस्तेमाल करना है नोट कर लीजिएगा फटाफट से। आज का जो नंबर रहेगा six one six one seven four। थोड़ा सा बड़ा नंबर है आज, बट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, इसको आप अच्छे से रिकॉल करिएगा। व्हाइट पेपर पर रेड कलर के पेन से इस नंबर को लिख करके अपने सामने रखिएगा, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको आज देता हुआ नजर आएगा। इसके बाद आज का जो मैजिकल टाइम रहेगा वो कौन सा रहेगा वो भी नोट कर लीजिए फटाफट से। आज का जो मैजिकल टाइम रहेगा ये आपका रहेगा दोपहर का वन फिफ्टीन, एक बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के टू थर्टी, दो बजकर तीस मिनट तक का जो समय रहेगा वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल समय रहेगा। तो इस समय में कोई भी अच्छा काम आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के अफर्मेशन के लिए। कौन सा अफर्मेशन आज आपको रिकॉल करना है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा।
आज का जो अफर्मेशन रहेगा, happiness is my choice and today I choose to be happy. ये अफर्मेशन आपको रिकॉल करना है और इस रिकॉल इसको दो से तीन बार बोलें, शीशे में, आईने में अपने आप को देखें, स्माइल करें और ये अफर्मेशन ज़रूर बोलें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एंड स्पेशली सोने से पहले तीन बार इस अफर्मेशन को बोल करके ही सोइएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूं कि आपका दिन शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी। आपको वीडियो अगर अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा, भूलिएगा बिल्कुल भी मत। साथ ही साथ जहां जहां वीडियो शेयर करना चाहें प्लीज़ शेयर भी कर दीजिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।